Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 11.3 से क्वेश्चन नंबर 3 करेंगे। आइडेंटिफाई द ऑपरेशंस, ब्रैकेट में लिखा हुआ है एडिशन, सब्ट्रैक्शन, डिवीजन, मल्टीप्लिकेशन। इन्हें ही हम ऑपरेशंस बोलते हैं। ये आपको पहचानने हैं। In forming the following expressions, जो आगे एक्सप्रेशंस आपको दी हुई हैं उनके अंदर आपको ये पहचानना है कहाँ एडिशन हो रहा है, कहाँ सब्ट्रैक्शन हो रहा है, कहाँ डिवीजन हो रहा है, कहाँ पे मल्टीप्लिकेशन हो रहा है। And tell how the expressions have been formed, और ये भी बताइए कि वो एक्सप्रेशंस कैसे बनी है। तो ए पार्ट को देखिए, ए के अंदर आप यहाँ देख रहे हैं z plus one comma z minus one comma y plus seventeen comma y minus seventeen. ये चार एक्सप्रेशंस दे रखी हैं। इनमें जो ऑपरेशंस हैं उन्हें आपको पहचानना है और बस लिखना है। तो पहली एक्सप्रेशन है z plus one, यहाँ पे variable z है और ये वन है, तो इनमें हो क्या रहा है, सिंपल बीच में प्लस लिखा हुआ है, it means यहाँ पे जो ऑपरेशन है वो एडिशन हो रहा है, तो ये हो गया है एडिशन। इसके बाद दूसरा है z minus one, यहाँ पे माइनस यानी कि सब्ट्रैक्शन हो रहा है, तो आपको सब्ट्रैक्शन लिखना है, फिर कॉमा। तीसरा एक्सप्रेशन y plus seventeen, यहाँ पे variable की और नंबर की एडिशन हो रही है, तो यहाँ ऑपरेशन है एडिशन। लास्ट है y minus seventeen, variable और बीच में माइनस सेवनटीन, सब्ट्रैक्शन हो रहा है, माइनस मीन सब्ट्रैक्शन, तो यहाँ पे ऑपरेशन है सब्ट्रैक्शन। बस इतना ही करना है इसके अंदर आपको। बी पार्ट देखिए, seventeen y comma y divided by seventeen comma five z, ये तीन एक्सप्रेशंस दे रखी हैं, इनमें जस्ट आपको ऑपरेशन को ही पहचानना है। तो पहला है सेवनटीन वाई, सेवनटीन वाई का मतलब है सेवनटीन मल्टीप्लाई वाई। जब ऐसे variable चिपका होता है नंबर से, it means उसकी मल्टीप्लिकेशन हो रखी है उन दोनों की, तो यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन हो रखा है, तो ये है मल्टीप्लिकेशन। दूसरा y बाय सेवनटीन, अब बाय का मतलब ही होता है डिवाइड, यानी y को डिवाइड किया जा रहा है सेवनटीन से, तो इस एक्सप्रेशन के अंदर डिवीजन हो रखी है, तो ये हो गया है डिवीजन। लास्ट है फाइव जेड, अब यहाँ z और फाइव ये चिपके हुए हैं, मैंने बताया चिपके होते हैं तो बीच में ऑपरेशन मल्टीप्लिकेशन होता है, तो यहाँ पे हो रहा है मल्टीप्लिकेशन। सी पार्ट, सी के अंदर दो एक्सप्रेशंस दे रखी हैं, two y plus seventeen comma two y minus seventeen. तो पहले एक्सप्रेशन को देखते हैं इसमें क्या क्या हो रहा है। देखिए इसके अंदर आपको दो ऑपरेशन दिखाई देंगे। पहले सिर्फ अगर इतने को देखें, टू और वाई को देखें, तो वाई और टू के बीच में मल्टीप्लाई हो रहा है, और फिर इतने को देखें तो प्लस सेवनटीन भी लिखा हुआ है, यानी एडिशन भी हो रहा है। तो इस एक एक्सप्रेशन के अंदर दो ऑपरेशन हो रखे हैं, एक तो हो रहा है मल्टीप्लिकेशन और दूसरा हो रहा है एडिशन, तो वही दोनों हमको यहाँ पे लिखने हैं।
Multiplication and addition, ये पहले वाले के लिए। फिर कॉमा, दूसरे एक्सप्रेशन को देखें तो टू और वाई चिपके हुए हैं तो ये मल्टीप्लाई हो रहा है और आगे माइनस लिखा हुआ है seventeen, it means minus means subtraction. तो यहाँ भी दो ऑपरेशन हो रहे हैं, पहले तो टू और वाई का मल्टीप्लिकेशन हो रहा है और फिर टू वाई का प्रोडक्ट माइनस भी हो रहा है, माइनस सेवनटीन है ना, तो मल्टीप्लिकेशन और सब्ट्रैक्शन दो ऑपरेशन हो रहे हैं यहाँ पे। तो multiplication and subtraction. D part, last part देखते हैं। इसके अंदर ये एक्सप्रेशंस दे रखी हैं तीन, seven m minus seven m plus three और last minus seven m minus three. अब पहले एक्सप्रेशन को देखें सेवन और एम, यहाँ अब आप समझ ही गए होंगे ऊपर कि जब variable और नंबर चिपका होता है तो वो मल्टीप्लाई होते हैं, तो इसके अंदर सिर्फ एक ही ऑपरेशन हो रहा है, मल्टीप्लिकेशन। फिर नेक्स्ट है minus seven m plus three, इसके अंदर दो ऑपरेशन हो रहे हैं, माइनस सेवन की मल्टीप्लाई हो रही है एम variable से, तो एक तो ऑपरेशन इसमें मल्टीप्लिकेशन हो गया और फिर आगे प्लस थ्री भी लिखा हुआ है, यानी इनके प्रोडक्ट को ऐड किया जा रहा है थ्री में, तो दो ऑपरेशन हो गए ना। तो ये हो गया एक तो मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन एंड एडिशन। इसमें आप ये जो आगे माइनस लग रहा है इससे कंफ्यूज मत होना, ये जो माइनस है ये ऑपरेशन का माइनस नहीं है, ये माइनस इस सेवन की खुद की वैल्यू है, माइनस में है ये सेवन। ऑपरेशन तब होता है जब वो नंबरों के बीच में होता है, जैसे यहाँ प्लस थ्री है ना, तो इतने नंबर के और इतने नंबर के बीच में ऑपरेशन एडिशन हो रहा है, ये माइनस इस सेवन का साइन है। अब आते हैं तीसरे पे, minus seven m minus three, तो यहाँ भी वही हो रहा है, माइनस सेवन की मल्टीप्लाई एम से हो रही है और फिर माइनस थ्री हो रहा है, यानी मल्टीप्लिकेशन और सब्ट्रैक्शन हो रहा है। तो यहाँ पे लिख देंगे, ये मैं यहाँ पे लिख देता हूँ तीसरे वाला, मल्टीप्लिकेशन एंड सब्ट्रैक्शन। तो इस तरह से ये जो चार ऑपरेशंस हैं इनसे एक्सप्रेशन ये तैयार हो रही है। आपको जस्ट पहचानना था कि किस एक्सप्रेशन के अंदर क्या-क्या हो रहा है, कहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, कहाँ एडिशन हो रहा है, कहाँ सब्ट्रैक्शन हो रहा है, किसी किसी में डिवाइड भी हो रहा था। लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।